हेलो दोस्तों, welcome to Great Scholars Academy. मैं हूं Sunny Jain और मैं welcome करता हूं Microeconomics के चैप्टर नंबर वन में। इसे हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी बारह दिन में कंप्लीट कर दें ताकि आने वाले एग्जाम्स में आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिले और आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर पाओ, स्कोर कर पाओ। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि आप अगर ये सीरीज़ पूरी की पूरी देखेंगे तो आप तकरीबन अस्सी मार्क्स का अगर एग्ज़ाम होगा तो उसके अंदर से तकरीबन साठ और सत्तर आराम से स्कोर पर आ, कर पाएंगे। और अगर साथ साथ बुलेट पॉइंट्स नोट करते गए जो मैंने आपको कहा है तो पचहत्तर प्लस भी आप लोग स्कोर कर सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं चैप्टर नंबर फर्स्ट से। चैप्टर नंबर फर्स्ट के अंदर क्या बताता है Economics और economy के बारे में, यानी कि इस चैप्टर में बेसिकली हम इंट्रोडक्शन पढ़ने वाले हैं। Economics क्या होती है, Economics क्यों होती है और कितनी तरह की हमारे पास economy है, अर्थव्यवस्था है, ये भी हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो अर्थव्यवस्था जो है आपकी, तो ये सारी चीज़ें भी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Economics की डेफिनेशन से। Economics बेसिकली हमने दो वर्ड से लिया है। Economics का ओरिजिन आपका ग्रीक वर्ड से हुआ है, तो ये आपका मल्टीपल Choice क्वेश्चन भी बन सकता है कि Economics का ओरिजिन, ये जो Economics वर्ड का ओरिजिन है ये कहाँ से हुआ, ये ग्रीक वर्ड से हुआ है। ये दो चीज़ों से मिलाकर बना है। दो चीज़ें कौन कौन सी है, ऑइकोस एंड नैमन। तो बेसिकली ऑइकोस का मतलब होता है हाउस होल्ड और नैमन का मतलब होता है मैनेजमेंट। तो यानी कि घर के लोग जैसे अपनी चीज़ों को मैनेज करते हैं, घर में जैसे जो हाउस होल्ड लेडीज़ होती है वैसे जो चीज़ों को मैनेज करती है, बिल्कुल सेम वैसे ही Economics को भी मैनेज किया जाता है। तो Economics में बेसिकली हम यही छोटी-छोटी बातें यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूं तो Economics में हमारे पास दो ही मेन समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं। सबसे पहली समस्या होती है हमारे पास रिसोर्सेज। सबसे पहली समस्या है हमारे पास रिसोर्सेज। रिसोर्सेज हमारे पास आ, क्या होता है Economics में, लिमिटेड। रिसोर्सेज का बेसिक मतलब है साधन। क्या है? साधन। यानी कि मेरी पॉकेट में जो पैसे हैं, घर में जैसे दूध आता है, अच्छा कंपनी के अंदर मैं capital लगाने जा रहा हूँ, तो ये सब मेरे क्या है, रिसोर्सेज। लेकिन मेरी इच्छाएं जो है, मेरी इच्छाएं जो है वो कैसी है, वो है अनलिमिटेड। तो मेरे पास अनलिमिटेड वांट्स हैं। अनलिमिटेड वांट्स का मतलब जो मेरी इच्छाएं हैं वो अनलिमिटेड हैं। तो मेरे पास से मुझे पॉकेट money मिलती है हज़ार रुपये और मेरी इच्छाएं जो है वो है बेसिकली भाई दोस्तों को से पार्टी भी दे दूं, शूज़ भी खरीद लूँ, उसके बाद घूम फिर भी आऊँ कहीं पर हैंगिंग अराउंड, उसके बाद मोबाइल भी ले लूँ। तो ये सब चीज़ें क्या है? ये सब मेरी इच्छाएं हैं, लेकिन मेरे पास जो पॉकेट money मिलती है वो क्या है? वो लिमिटेड है। तो बेसिकली आपको यहाँ पर क्या चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं? यहाँ पर आपको चीज़ें देखने को मिलने वाली है कि भाई मेरे पास जो पैसे हैं वो तो लिमिटेड हैं, लेकिन मेरी इच्छाएं जो है वो अनलिमिटेड है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे Choice करनी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा? मुझे Choice करनी पड़ेगी। क्यों Choice करनी पड़ेगी? क्योंकि मैं इस हज़ार रुपये के अंदर सारी चीज़ों को पूरा नहीं कर सकता। तो इसलिए जब हमने ये वर्ड यूज़ किया कि एक आम आदमी अपने घर को कैसे चलाता है, that is house hold management. तो सेम यही बात यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहा हूँ। जब मैं या पापा जो है मम्मी को घर का खर्चा देते हैं, तो अब उसके बाद वो उस घर को कैसे मैनेज करती है, किसको कितना सामान देना है, जब वो ये सारी चीज़ें डिसाइड करती है तब वो आपकी बन जाती है Economics. तो इसीलिए ये कोई ज़्यादा लंबी टर्म नहीं है, लेकिन फिर भी हमें बड़ी कॉम्प्लिकेटेड लगती है, ऐसा कुछ नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ता है? Choice करनी पड़ती है। Choice क्यों करनी पड़ती है? क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, मेरे पास साधन लिमिटेड है, लेकिन मेरी इच्छाएं अनलिमिटेड है। मैं सारी इच्छाएं एक टाइम पर पूरी नहीं कर सकता उन रिसोर्सेज के साथ, तो मुझे Choice करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि मेरे पास चीज़ों की क्या है? Scarcity. चीज़ों की क्या है? Scarcity, कमी है। तो यही बात मैं यहाँ पर आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो रिसोर्सेज अनलिमिटेड, रिसोर्सेज लिमिटेड है, वांट्स अनलिमिटेड है, Choice करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि Choice हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है। तो यही बात हम यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहे थे। तो डेफिनेशन में जब भी हम इसकी बात करते हैं तो क्या लिखता है? Economics is a science of human behaviour concerned with allocation of scarce means. Allocation का मतलब है बंटवारा, एलोकेशन का मतलब है बंटवारा। मुझे मेरे पास जो पैसे हैं हज़ार रुपये, वो जो मेरे पास साधन है हज़ार रुपये, मुझे इस तरीके से अपने काम में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं कि कंज्यूमर की तो सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो जाए। अगर मैं कंज्यूमर हो तो मेरी सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो जाए, अगर मैं प्रोड्यूसर हूँ तो मेरा प्रॉफिट मैक्सिमम हो जाए, और अगर मैं सोसाइटी हूँ तो मेरा वेलफेयर मैक्सिमम हो जाए। तो बेसिकली जैसे भी मेरे पास रुपए हैं, हज़ार रुपए मैं कंज्यूमर के हिसाब से यूज़ कर रहा हूं तो सेटिस्फेक्शन को मैक्सिमम करने की कोशिश करूंगा, हज़ार रुपए प्रोड्यूसर के हिसाब से यूज़ कर रहा हूं तो मैं उसे प्रॉफिट मैक्सिमम करने की कोशिश करूंगा, और अगर हज़ार रुपए मेरे सोसाइटी के तरीके से यूज़ करने की कोशिश कर रहा हूं तो मैं उसे वेलफेयर को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करूंगा।
तो आपके Economics में दो ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, Scarcity और Choice. इसके बिना Economics का वजूद ही नहीं है। क्या मतलब? अगर चीज़ों की कमी ही नहीं होती तो आपको मैनेजमेंट करने की ज़रूरत ही क्यों पड़ती? अगर आपके पास हज़ार की जगह पचास हज़ार रुपये होते, आप जितने चीज़ मांगते उतनी चीज़ आपको मिल जाती, तो Economics की ज़रूरत ही क्या थी भाई? इसीलिए हमने यहाँ पर Economics को स्टडी करा। तो Scarcity का मतलब it refers to a situation when we have less than we wish to have. भाई Scarcity का मतलब, कमी का मतलब क्या है? जितना पैसा मेरे पास होना चाहिए था उतना पैसा मेरे पास नहीं है, उससे कम पैसा मेरे पास है। तो यही है Scarcity, यही है चीज़ों की कमी। In another word, scarcity implies a situation when supply of resources is less than the demand. तो मेरे पास मुझे किस चीज़ ज़्यादा चाहिए थी, वो चीज़ मुझे ज़्यादा मात्रा में नहीं मिली, वो चीज़ मुझे कम मात्रा में मिली, तो इसलिए ये है Scarcity. अब two basic characteristics of resources, दो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स रिसोर्सेज के क्या है? सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक तो है भैया रिसोर्सेज की कमी है। जैसे सपोज घर में दूध आता है, मिल्क, घर में मिल्क आता है, घर में पीने वाले पांच बंदे हैं, लेकिन घर में सपोज करो, अ, दो किलो मिल्क आता है, दो किलो दूध आता है। तो अब सारे के सारे लोग दूध नहीं पी सकते, तो कुछ लोग चाय पिएंगे, कुछ लोग दूध को स्किप करेंगे। तो इसीलिए क्यों? क्योंकि रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूज़ भी हैं और इससे ही हमारी Scarcity जो है वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो दूध मैं दूध के तरीके से पी सकता हूँ, एक आधा बंदा कह रहा है जी मैं चाय पीऊँगा, एक कह रहा है दूध पिएगा, एक कह रहा है शेक पिएगा, एक कह रहा है दही की लस्सी पिएगा, ये सब चीज़ें। तो एक तो पहले ही दूध कम आ रहा था, पहले ही दूध दो किलो आ रहा था, उसके बाद से समस्या दूध के अल्टरनेटिव यूज़ भी है, हर बंदा अपने अपने तरीके से उसे यूज़ करना चाहता है। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, मैनेजमेंट करनी पड़ती है। भाई किसी दिन मम्मी मुझे दे देगी और दूस-, छोटे भाई को नहीं देगी, और किसी दिन छोटे भाई को दे देगी मुझे नहीं देगी, तो ऐसे करके बैलेंस करना पड़ता है। तो क्यों चीज़ों की कमी है और चीज़ों के अल्टरनेटिव यूज़ भी हैं, मिल्क से दही भी, दूध भी, मक्खन भी, पनीर भी, सब जम सकता है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि इससे मुसीबत और बढ़ जाती है। तो मैं आपको ये रिसोर्सेज जो है, ये हमारे रिसोर्सेज जो हैं वो लिमिटेड भी हैं और इन ही रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूज़ भी हैं। मैं अलग-अलग तरीके से इन चीज़ों को यूज़ कर भी सकता हूँ, इसलिए समस्या और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। Choice का मतलब क्या है? Choice का मतलब है it is a process of selection from the available limited alternatives. Choice का मतलब क्या है भाई, हज़ार रुपये है मेरे पास, पार्टी करूं, जूते खरीदूं, घूम के आऊं, पार्टी शार्टी करनी है, मोबाइल खरीदना है, क्या करना है, तो ये सारी चीज़ें ही आपको सोचनी पड़ती है। भाई इस मोबाइल को ख़रीदने के लिए पैसे बचाऊं, किताबों में लगाऊं, घूम के आऊं, ये सब चीज़ें क्या है, आपकी Choice है और आप इसमें से जिस टाइम पर जो Choice ज़रूरी समझोगे उसी को आप यूज़ करोगे।
इसके बाद आपके पास आ जाता है ये डायग्राम। तो economics is a science of human behaviour, economic science है ह्यूमन बिहेवियर की, concerned with the problem of choice. यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या है Choice की। Choice क्यों करनी पड़ती है? क्योंकि एक तो हमारे पास रिसोर्सेज स्कार्स हैं, चीज़ों की कमी है, ऊपर से उस रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूज है, भैया ये तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया, और हर बंदा कंज्यूमर मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन की बातें करेगा, प्रोड्यूसर मैक्सिमम प्रॉफिट की बातें करेगा और सोसाइटी वेलफेयर की बातें करेगी। तो ये है आपकी डेफिनेशन। अब आपके पास माइक्रो और मैक्रो में डिफरेंस आ जाता है। Microeconomics, तो माइक्रो हमने फिर से ग्रीक वर्ड से लिया है, जिस जो माइक्रो जो वर्ड है जिसका मीनिंग है स्मॉल। मैक्रो हमने फिर से ग्रीक वर्ड से लिया है, मैक्रोस वर्ड से लिया है, जिसका मतलब है लार्ज। तो basically microeconomics small level पर काम करती है और Macro Economics जो है वो लार्ज लेवल पर काम करती है। इसका सिंपल लॉजिक क्या है कि अगर सपोज करो मैं पूरे इंडिया की बातें करता हूँ, मैं पूरे देश की बातें करता हूँ, तब तो वो आपके पास हो जाता है मैक्रो लेवल। और से मैं सिर्फ एक दिल्ली की बात करता हूँ, से मैं सिर्फ एक दिल्ली की बात करता हूँ, एक सिटी की बात करता हूँ, तब वो आपका हो जाता है माइक्रो लेवल। अगर मैं कहूँ भाई दिल्ली की जो समस्या है वो पूरे देश की समस्या नहीं हो सकती, और अगर मैं बात करूँ पूरे देश की, जो समस्या देश की है वो सिर्फ दिल्ली की नहीं हो सकती, तो ये है इसका लॉजिक। तो इसका मतलब क्या है वो समझो। सपोज करो मैं आपसे कहता हूँ भाई इंडिया और, अ, चाइना का वॉर हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, तो इंडिया और चाइना का वॉर हो रहा है तो वो देश की प्रॉब्लम है, अकेले दिल्ली की प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर दिल्ली में सपोज करो एक दिन रात को लाइट नहीं आती तो वो सिर्फ दिल्ली की प्रॉब्लम है, वो पूरे देश की प्रॉब्लम नहीं है। तो इसीलिए माइक्रो लेवल का मतलब होता है जब मैं किसी सिंगल कंज्यूमर की, सिंगल प्रोड्यूसर की, सिंगल फर्म की बातें करता हूं तब वो आपके पास बन जाता है Microeconomics. लेकिन जब मैं बात करता हूं पूरे देश की कि हमारे देश में कितनी फर्म्स हैं, हमारे देश में कितने कंज्यूमर हैं, हमारे देश में कितनी फैक्ट्रियां हैं, जब मैं पूरे इंडस्ट्री की बातें करता हूं तब वो बन जाता है मैक्रो। तो इसका डिफरेंस बहुत ज़रूरी है स्टडी करना। तो लिखता है micro economic study the relationship between problems at the level of an individual. तो Microeconomics प्रॉब्लम्स को स्टडी करता है। कौन सी प्रॉब्लम्स को स्टडी करता है? इंडिविजुअल लेवल पर। एक, अ, इंडिविजुअल क्या कर रहा है, एक फर्म कैसे सामान बना रही है, एक हाउस होल्ड को, एक घरेलू इंसान को क्या-क्या चाहिए, एक कंज्यूमर क्या सामान खरीदने वाला है, किस सिचुएशन में, ये सारी बातें करेगा। लेकिन macro economic study the relationship and economic problem of the economy as a whole. ये economy एज ए होल का मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। Economy एज ए होल का मतलब है जब मैं पूरे देश की बात करता हूँ, पूरी अर्थव्यवस्था की बात करता हूँ, वो कैसे काम करेगी, तब वो बन जाता है Macro Economics. जब भी मैं Microeconomics की बातें करता हूँ तो it is basically concern with the determination of output और प्राइस। Microeconomics की दो ही समस्या है, कितना सामान बनाना है, प्राइस कैसे निर्धारित होगा, ये सब चीज़ें। क्या मतलब? Microeconomics के अंदर हमेशा हम डिमांड और supply की बातें करते हैं। Microeconomics में हम हमेशा डिमांड और supply की बातें करते हैं। क्यों? अभी अभी हम कंज्यूमर कंज्यूमर चिल्ला रहे थे, अभी हम प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर चिल्ला रहे थे, तो जहां पर कंज्यूमर और प्रोड्यूसर मिलते हैं वहीं पर ही प्राइस डिसाइड किया जाता है। तो इसीलिए हम Microeconomics को थ्योरी ऑफ प्राइस भी कह सकते हैं। Macro Economics देश की समस्या को बताता है, तो देश में समस्या क्या है? बेरोजगारी है, देश के अंदर ग्रोथ, तरक्की, development, ये सब सारी समस्याएं हैं। तो determination of aggregate output general price level, यहाँ पर एक फैक्ट्री की supply की बात नहीं हो रही, यहाँ पर आपके पूरे देश की इंडस्ट्रीज की बातें हो रही है, यहाँ पर पूरे देश में एम्प्लॉयमेंट की बातें हो रही हैं। तो इसलिए हम इसे नाम देते हैं theory of income and employment. पूरे देश में कितनी इनकम, अ, सामान बना, कितनी लोगों ने इनकम कमाई, देश में कितनी इनकम हुई, ये सब बातें हम यहाँ पर करते हैं। उसके बाद study of microeconomics assume, जब भी मैं Microeconomics को स्टडी कर रहा होता हूँ, जब भी मैं दिल्ली की बातें कर रहा होता हूँ, जब भी मैं दिल्ली की बात कर रहा हूँ तो सिर्फ दिल्ली की बात कर रहा हूँ, इंडिया में क्या हो रहा है उसकी बातें नहीं कर रहा, पूरे देश की बात नहीं कर रहा। तो जब भी मैं Microeconomics को स्टडी करता हूँ तो Macro Economics को क्या मान लूंगा? कांस्टेंट। तो इसलिए हम लिखते हैं मैक्रो वेरिएबल रिमेन कांस्टेंट। तो जब भी मैं Microeconomics को स्टडी कर रहा हूं तो मैक्रो वेरिएबल्स को कांस्टेंट मान लूंगा, और जब मैं देश की बात कर रहा हूं, देश की समस्याओं की बात कर रहा हूं, से इंडिया चाइना के युद्ध की बात कर रहा हूं, तो दिल्ली में क्या हो रहा है मैं उसकी बातें नहीं करूंगा। तो यहां पर भी हम सेम सिंपल बातें कह रहे हैं कि जब मैं Macro Economics की बात करूंगा, जब मैं Macro Economics को स्टडी करूंगा, जब मैं देश को स्टडी करूंगा, तब मैं एक एक छोटी छोटी स्टेट्स की प्रॉब्लम को इंक्लूड नहीं करूंगा, मैं यहां पर पूरे देश की बात करूंगा। तो जब भी मैं Macro Economics की बातें करूंगा तो माइक्रो वेरिएबल्स को यहां पर मैं कांस्टेंट मान लूंगा। उसके बाद Microeconomics में दो ही चीजें कामयाब है भैया, डिमांड और supply. मार्केट फोर्सेस ही यहां पर हर चीज को डिसाइड करती है। मार्केट फोर्सेस यानी डिमांड और supply की ताकत, बाजारी ताकतें होती है यहाँ पर डिमांड और supply, वही सारी चीजें डिसाइड करती है, क्योंकि प्राइस डिसाइड कौन कर सकता है? डिमांड और supply. यहाँ पर गवर्नमेंट की पॉलिसीज ही आपके Macro Economics को चलाती हैं। गवर्नमेंट कैसे सोचती है, कितना टैक्स लगाती है, कितना सब्सिडी देती है, कितनी एम्प्लॉयमेंट देती है, कितनी ग्रोथ, कितनी तरक्की करती है, ये सारी बातें ही आपके Macro Economics के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करती है। ये है आपका डिफरेंस। ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है बिल्कुल। और इसके बाद आपके पास एक और नया टॉपिक आ जाता है, दैट इज पॉजिटिव Economics और नॉर्मेटिव Economics. ये बिल्कुल आपका एक बार अगर मुझे स्टोरी समझ में आ जाएगी फिर मुझे दिक्कत नहीं पड़ेगी। मैंने आपको दो तरह की Economics कही, एक कही पॉजिटिव Economics और दूसरी हमने कही नॉर्मेटिव Economics. पॉजिटिव Economics बेसिकली आपका फैक्ट और फिगर पर काम करती है। पॉजिटिव Economics बेसिकली आपकी फैक्ट और फिगर पर काम करती है। फैक्ट और फिगर पर काम करने का मतलब क्या है कि जैसे मैंने आपसे पूछा भाई देश की पॉपुलेशन, देश की आबादी 1950 में कितनी थी, 2020 में कितनी थी, और मैं अंदाज़ा भी लगा सकता हूं कि 2030 में पॉपुलेशन कितनी होगी से। तो मैंने कहा कि यहाँ पर हमेशा फैक्ट और फिगर है, तो मैं आपको यहाँ पर आसानी से इन तीनों क्वेश्चंस का जवाब दे सकता हूँ। लेकिन नॉर्मेटिव Economics में ऐसा नहीं होता। नॉर्मेटिव Economics हमेशा आइडियोलॉजी पर काम करती है। आइडियोलॉजी का मतलब क्या हुआ? आइडियोलॉजी का मतलब हुआ कि लोगों ने कोई भी राय दे दी, अच्छी या बुरी, उसका कोई लॉजिक ही नहीं है। तो ये है आइडियोलॉजी। भाई देश में ऐसा होना चाहिए। अगर कैटरीना कैफ हमारे देश की प्रधानमंत्री होती, कैटरीना कैफ हमारे देश की फॉरेन मिनिस्टर होती, तो कभी भी पाकिस्तान से झगड़ा नहीं होता। ये इट इज़ आइडियोलॉजी ओनली। ये है सिर्फ आइडियोलॉजी। मैं सिर्फ सोच सकता हूँ, अच्छा या बुरा, ये स्टेटमेंट सही है या गलत है, इसका कोई लॉजिक ही नहीं है, कोई सर पैर ही नहीं है। तो जिस चीज़ को मैं वेरीफाई नहीं कर सकता, सिर्फ स्टेटमेंट देकर छोड़ दी, दैट इज़ आपका नॉर्मेटिव Economics. तो यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पर हम बातें कर रहे हैं कि भाई 1950 के अंदर सपोज करो हमने कहा भाई देश की आबादी थी 50 करोड़, 2020 में देश की आबादी थी 130 करोड़, और अगर हम इसी रफ्तार से बढ़ते रहे तो 2030 में हमारे देश की आबादी होगी 150 करोड़। ये है फैक्ट और फिगर पर बेस। तो इसमें हमने लिखा व्हाट वॉज क्या था, व्हाट इज क्या है, व्हाट विल बी क्या होगा, व्हाट विल बी. लेकिन यहां पर क्या कहता है, क्या होना चाहिए। हम कहेंगे जी आबादी कम होनी चाहिए, व्हाट ऑट टू बी। यहां पर हम सिर्फ राय दे रहे हैं, हम कह रहे हैं जी आबादी कम होनी चाहिए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हमने एक बात कहकर छोड़ दी जिसका कोई सर पैर नहीं। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसके अंदर तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, यहाँ पर मैं चीज़ों को वेरीफाई कर सकता हूँ।
चीज़ों को वेरीफाई कर सकता हूँ, चेक कर सकता हूँ। कैसे? मैंने कहा जी 1950 में देश की आबादी 50 करोड़ थी, तो सीधा मैं सेंसस उठाऊंगा, जनगणना उठाऊंगा और चेक करूंगा क्या थी या नहीं थी। तो यानी कि ये स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकती है और ये स्टेटमेंट फॉल्स भी हो सकती है। तो चेक कर सकता हूँ तो आंसर भी दे सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर तो आइडियोलॉजी है, आइडियोलॉजी है तो मैं कभी भी इसे नो वेरीफाई, मैं इसे वेरीफाई नहीं कर सकता, ना मैं इसे चेक कर सकता, नो चेक। तो इसलिए ये स्टेटमेंट ना तो कभी ट्रू होगी, ना तो ये स्टेटमेंट कभी सही होगी, नो फॉल्स, ना तो ये कभी गलत होगी। क्लियर है मेरी बात? यही हम चीज़ें यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो लिखता है positive economics deals with the economic issue related to past, present और future. It is always deals with the facts and figures. तो ये हमेशा फैक्ट और फिगर के साथ डील करती हुई पाई जाएंगी। अब हम बात करते हैं पॉजिटिव स्टेटमेंट्स की, करेक्टरिस्टिक्स की। तो this statements are highlight the nature of the extent of the problem related to the behaviour of people past, present और फ्यूचर। लोग कैसे सोचते थे, कैसे काम करते थे, उनके सोचने का नज़रिया कैसा था, ये सब चीज़ें ये हमेशा फैक्ट और फिगर पर बेस्ड होती है। ये हम वेरीफाई कर सकते हैं। ये कभी भी आपको वैल्यू जजमेंट, आइडियोलॉजी नहीं देती, सीधा डाटा देती है। या तो डाटा ठीक होगा या तो डाटा गलत होगा। तो ये हमेशा which could be a matter of debate. तो वो कहता है कि ये कभी भी जजमेंट नहीं देती, ये तो आपको सिर्फ फैक्ट और फिगर बताती है, बस इसका काम इतना ही है। इसके बाद हम बात करें normative economics, what ought to be, यही वर्ड मैंने लिखा कि क्या होना चाहिए। ये सिर्फ आपको राय दे सकती है, ओपिनियन दे सकती है, आइडियाज दे सकती है, और ये आपको कुछ नहीं बता सकती। तो करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ये वैल्यू जजमेंट है, ये आपकी कंट्रोवर्सीज को, डिबेट्स को जन्म देती है। जैसे ही मैंने कहा जी कैटरीना कैफ देश की प्रधानमंत्री होती, फॉरेन मिनिस्टर होती तो पाकिस्तान से झगड़े नहीं होते, इसके ऊपर डिबेट शुरू हो जाएंगी, लंबे लंबे भाषण, इंटरव्यूज, न्यूज़ आएंगी, तो वो ही आपका कंट्रोवर्सी को जन्म देती है। This statement indicates opinion and therefore not verifiable for truth. ये सिर्फ ओपिनियन है, दिमाग की उपज है, इसका कोई सर पैर नहीं है, और सर पैर नहीं है तो इसको हम चेक भी नहीं कर सकते। This reflect what ought to be as a solution of a economic problem. तो ये आपको सिर्फ क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है, आपके economic प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे होना चाहिए, बस।
इसके बाद ये आपका डिफरेंस भी दे रखा है, हमने स्पीड से पढ़ लिया था, फिर भी दोबारा प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर को दिखाता है और ये डील्स विद द ओपिनियन को दिखाता है। ये what was, what is, what would be, यहाँ पर what ought to be. उसके बाद ये ट्रू और फॉल्स हो सकती है, लेकिन ये कभी भी ट्रू और फॉल्स नहीं हो सकती। ये हमेशा फैक्ट और फिगर पर बेस होती है, ये कभी भी फैक्ट और फिगर पर बेस नहीं होती। यहाँ पर कोई जजमेंट नहीं होती, कोई आइडिया नहीं होता, यहाँ पर हमेशा आइडिया होता है। इसके बाद what is economy. Economy का मतलब होता है अर्थव्यवस्था। अभी अभी हमने पढ़ा कि हमारी एक indian economy का मतलब हमारा देश रहता खाता पीता कैसे है, यहाँ के लोग काम कैसे करते हैं, यहाँ की फैक्ट्रियाँ प्राइवेट वाली है या मतलब प्राइवेट लोग चलाते हैं, सरकार चलाती है, कैसा सिस्टम हमारे देश में लागू होता है, वही है आपकी economy. तो लिखता है economy is a system by which people of the area earn their living. तो अर्थव्यवस्था वो चीज़ है जहाँ पर जैसे लोग काम करते हैं, जैसे पैसा कमाते हैं, ये सब चीज़ें। तो अगर मैं एक सिंपल economy की बात करूँ which is a degree of interdependent exchange of moderate degree, तो वो कहता है कि एक सिंपल अर्थव्यवस्था की बात करूँ तो वो आसानी से एक्सचेंज कर लेती है, वहाँ पर एक चीज़ दूसरी चीज़ पर निर्भर करती है, सरकार गवर्नमेंट जो है वो आम आदमी पर निर्भर करती है, आम आदमी सरकार पर निर्भर करता है, ये सब चीज़ें। तो सिंपल economy क्या होगी, income level of the people is low. Complex economy जो बहुत ही बड़ी अर्थव्यवस्था होगी, बड़े लेवल पर होगी तो वो कॉम्प्लेक्स होगी, और कॉम्प्लेक्स होगी तो उसके अंदर काफ़ी सारी समस्याएँ आपको देखने को मिलेगी। सिंपल economy सीधी सीधी काम करेगी, ज़्यादा बर्डन वाला काम नहीं करेगी। उसके बाद हम टाइप्स ऑफ economy की बात करें तो यही बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें समझने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमारे पास Centrally Planned Economy है, ये हमारी गवर्नमेंट वाली economy होती है। हम मानते हैं कि सारे डिसीज़न यहाँ पर गवर्नमेंट लेती है, सरकार लेती है। Free economy, मार्केट economy वो economy होती है जहाँ पर सारे के सारे प्राइवेट बंदे प्राइवेट बंदे ही डिसीज़न लेते हैं। गवर्नमेंट यहाँ पर मिनिमम रोल में होती है, गवर्नमेंट यहाँ पर सिर्फ कानून संभालती है, प्रोडक्शन का सारा काम कौन करता है, सरकार। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन दोनों की। फिर तीसरी प्राइवेट Mixed Economy जो है वो पब्लिक प्लस प्राइवेट, सरकारी प्लस प्राइवेट, यानी कि जो अपनी प्राइवेट economy होगी जहाँ पर प्राइवेट बंदे काम कर रहे होंगे, उन दोनों का मिक्सचर है। तो पहले हम सिर्फ सेंट्रली लोग प्लान्ड और आपकी Free Economy को पढ़ते हैं। तो गवर्नमेंट वाली economy को ही हम सरकारी economy भी कह सकते हैं। सारे का सारा काम सरकारी कंपनियां करेंगी, सारे डिसीजन क्या बनाना है, कैसे बनाना है, ये सारे डिसीजन कौन लेगा, गवर्नमेंट। तो लिखता है these are the economies where all the activities, production, consumption, investment are controlled by the government और सम central अथॉरिटी। यहाँ पर सारे डिसीजन, भाई देश में कितनी कार बननी है, कितने मोबाइल बनने हैं, कितने टू व्हीलर्स बनने हैं, कितने खाने पीने की फैक्ट्री लगनी है, क्या सामान बनना है, सारी की सारी एक्टिविटीज़ कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट। यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर की कोई वजूद नहीं होता। Economic decisions are taken by motive of social welfare. सरकार काम कर रही है तो लोगों की भलाई के लिए काम करेगी। यहाँ पर कंज्यूमर सोवरियन नहीं होता। सोवरियन का मतलब भैया कंज्यूमर यहाँ पर किंग, राजा नहीं होता। राजा नहीं होने का क्या मतलब है? यहाँ पर कंज्यूमर की बात नहीं सुनी जाती। सरकार ने जो सामान बनाकर दे दिया वो दे दिया, यूज़ करना है तो यही करना है, नहीं करना है तब भी आपके लिए यही ऑप्शन अवेलेबल है, हम कोई और सामान नहीं देंगे। अब जैसे सपोज करो आप ट्रेन में जाते थे, गद्दी फटी हुई है, सीट फटी हुई है, कोई सुनवाई नहीं है, लेना हो तो लो भैया, मत जाना है तो मत जाओ, लेकिन हम आपकी बात को नहीं सुनेंगे। Most of the resources are owned and controlled by the government. बहुत सारे रिसोर्सेज आपके गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। क्या प्राइस पर सामान बिकेगा, कौन खरीदेगा, कैसे खरीदेगा, क्या चीज़ कब लोगों को प्रोवाइड करनी है, यही सारी बातें हम यहाँ पर करते हैं। और public sector dominates the economic activity. यहाँ पर सारे का सारा काम कौन कर रहा है? Public sector. इसके बाद हम आ जाते हैं free market economy. Free market economy वो economy होती है जहां पर सारी की सारी एक्टिविटीज जो है मार्केट फोर्सेस से कंट्रोल हो रही है। मार्केट फोर्सेस मैंने आपको पहले भी बताया था क्या होती है, बाजारी ताकतें, डिमांड की ताकत, डिमांड एंड supply. बाजार में सिर्फ दो ही ताकतें होती है, डिमांड और supply. तो यहाँ पर पूरी की पूरी economy को संभालने का जिम्मा इन दोनों चीज़ों पर है। डिमांड ज़्यादा हो जाएगी तो कीमतें ज़्यादा हो जाएंगी, डिमांड कम हो जाएगी तो कीमतें कम हो जाएंगी। तो यहाँ पर सारी चीज़ें डिमांड और supply ही संभालती है। यहाँ पर प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना ही प्राइवेट कंपनियों का मेन काम है। प्राइवेट कंपनी बाजार में काम कर रही है तो वो सिर्फ क्या करेंगी, प्रॉफिट को बढ़ाने का काम करेंगी, प्रॉफिट कमाने का काम करेंगी, बस। The consumer is sovereign. यहाँ पर कंज्यूमर राजा होता है, क्योंकि प्राइवेट कंपनियों को क्या चाहिए, कस्टमर चाहिए, तो वो उन्हीं की ज़रूरत का सामान बनाएंगी, उन्हें महंगे दाम पर बेचेंगी कस्टमर को और प्रॉफिट कमाएंगी। तो हमेशा कस्टमर यहाँ पर राजा होता है। कस्टमर हमेशा अपनी मर्जी के, अपनी Choice के गुड्स खरीद सकता है। उसके बाद most of the resources are owned by the private people. यहाँ पर सारे के सारे रिसोर्सेज, प्रोडक्शन भी, कंजप्शन भी, सारे प्राइवेट लोगों के अंडर आते हैं। यहाँ पर कोई भी बंदा एक दूसरे के बीच में टांग नहीं अड़ाता। यहाँ पर गवर्नमेंट का कोई भी रोल नहीं होता। यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर ही आपके पूरे की पूरी economy को चलाता है। ओके मेरी बात, यानी कि Centrally Planned Economy गवर्नमेंट संभालती है, सारे डिसीजन गवर्नमेंट लेती है। प्राइवेट economy में सारे डिसीजन मार्केट फोर्सेस की वजह से होते हैं। सरकार लोग वेलफेयर के लिए काम करते हैं, प्राइवेट लोग प्रॉफिट के लिए।
अब Mixed Economy में क्या होगा, दोनों ही मिलकर काम करेंगे। तो यहाँ पर आपके पास कुछ डिसीजन गवर्नमेंट लेगी और कुछ डिसीजन मार्केट फोर्सेस लेंगी। तो यहाँ पर कुछ डिसीजन तो मार्केट फोर्सेस लेंगी, लेकिन कुछ डिसीजन यहाँ पर गवर्नमेंट लेंगी। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मास्क का प्राइस पाँच रुपये का मास्क पचास का बिक रहा था, तो ये मार्केट फोर्सेस थी जिसकी वजह से पैसा जो मास्क है उसका प्राइस हाई हो गया। लेकिन फिर गवर्नमेंट बीच में आई, गवर्नमेंट ने कहा नहीं भाई नहीं, पाँच रुपये की चीज़ दस से ज़्यादा की हो ही नहीं सकती, तो गवर्नमेंट ने रेगुलेट किया। तो जब बात मार्केट के हाथ से बाहर निकल जाती है तब यहाँ पर गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है और उस प्राइस को दोबारा से कंट्रोल करके वहाँ पर लाती है। यहाँ पर हम दोनों ही दोनों वेलफेयर और सोशल वेलफेयर और प्रॉफिट मोटिव दोनों ही देखते हैं, क्योंकि पब्लिक सेक्टर भी है और प्राइवेट सेक्टर भी। यहाँ पर आपके पास कस्टमर जो है सोवरियन है, प्राइवेट लोग हमेशा कस्टमर को फोकस करते हैं, सरकारी लोग अपनी सर्विसेज और वेलफेयर को फोकस करते हैं। तो resources are controlled by both government and people. Resources हैं जो भी आपके, वो दोनों मिलकर संभालते हैं, गवर्नमेंट भी और प्राइवेट वाले लोग भी। तो दोनों मिलजुल कर एक दूसरे के साथ रिसोर्सेज बांट लेते हैं। यहाँ पर आपके पास कौन से सेक्टर डोमिनेट करेंगे, यहाँ पर सरकारी कंपनियां भी होंगी, यहाँ पर प्राइवेट कंपनियां भी होंगी, और यहाँ पर तीसरी ज्वाइंट सेक्टर भी होगा। ज्वाइंट सेक्टर का मतलब जहाँ पर दोनों की दोनों कंपनियां एक साथ एक ही प्रोजेक्ट पर काम कर रही होंगी, ये है Mixed Economy. तो हमारे पास तीन तरह की अर्थव्यवस्था देखने को मिलती है। Thank you. ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। साथ ही अगर आपको कोई डाउट है, कोई टॉपिक ऐसा है जो आपके बुक में गिवन है और जो इसमें नहीं था, तो हम उसे भी कवर करेंगे। उसका आप स्नैपशॉट मुझे कमेंट में शेयर कर सकते हो, मेरे टेलीग्राम पर भी आप मैसेज कर सकते हो। तो T.R.Jain को हम कंप्लीट करते रहेंगे, ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। Thank you.